जी इर्फान साथ आज आपके साथ या वाक्या पेशा आया आप कहां थे कहां से आ रहे थे और आप कहां जा रहे आ रही है सरवैच ठती बाराज सोभा चर्चे टाय ताइस जो फिरीम बने आरें से करो है चर्चे तो थोड़ा रहा पिछे कुल्ह डेरी रोकिया और इना दिराल दो पड़्या रोकिया पेना मोर्षा कख़़ा रहा एक बंदेरे चांदर लेए और रहा पता नहीं कोई पिस्टल रहा थी पिछ इसी कि मैं दो किया आज पिछे बोड़ जा तो मैं गया जी मैं और अब भाइन को आड़ ना शुरू कर देता है और तो बाद में दूदी बना देना की हो गया की वाक्या होई आपने अपने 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 आपके अलागा मैं रावी प्रेडी यह आपि चर्टित जनर्र सेक्टरी है जिए चीचाफ द्री देवेच और एवाक्या में ना ज साथे नोगई पेश आया जिए तो पहलो भी है बने अनुब मोबायल टे खौफजदा करना मेरे कार्देयर तबिद्धिया तब्जिया देदिया किया जिन्वेच मैं वीर काड़ अगे भी किया इसलिहागा मैं को एक अकलीटी एक और पी देश्याइट भी बिबर जनलर्स करना का कि मेरा जिड़ा तो कुवा होया जादसा होया साधी कली थी दोते साधे उते हमला हो रहे आज रिश्चरा जोते इस चरी साधूट के बार में शुरू कर दे इसा फौरी दोट से ले आजावे और मुर्जम कैफे करदार तक पिछाया जाए इससे पहले आपने को दर कोई ऐसा कापरण नहीं किया गया और आज भी यह वाक्या हुआ थे पहले भी धिराज कराया है और हमारे साथब अबी तक कोई कापरण नहीं हो रहा है और हम अब बिदारिश करते हैं वजीर्याइजम और वजीर्याला और ऑार जी और आप आर्पियों साहीगार थे कि हम यहां हमारे साथ मजूद है जी रावी प्रेस बडेवी के माडिरेटर पादरिय शुर्फ सिंदु साथ तो इसमें इन से पूछते हैं कि यह क्या मामला पेश आया है इसका फसमंदर क्या है और आज का वाक्या जाया है उसमें क्या है यह जो वाक्या है यह तक्रीमन दोड़ाई मा का से यह सिल्सला चल रहा है और मैंने मुझे भी गालिया थी दमकिया थी एल्डिस एहबानों को भी दमकिया थी चर्स में और चर्स के तकदस को इन्होंने पमाल भी किया और मैंने डीस्पी साफ को द्रकास दी और डीस्पी साफ ने इस बात का नोटस लिया और परपबंदी लगाई कि आप चर्च में दाखल तो हो सकते हैं लेकर आप किसी तरह की चर्च में मुझा ना करें लेकिन इसके साथ साथ यह धंकिया देते रहे यह ऐसी बातों से बास न जाए वो डीपियो साफ को भी तरखास दी है और फिर डीस्पी साफ को भी एसेचो साफ को भी लिकर आज तक कोई हमारी जो हो आवास सुनी ने गई और उसका नतीजा यह निकला है कि आज हमारे सेक्री साफ जो इलफान साब है इनको उन्होंने चाह वो मारा पीटा है और उनके नाम चाह वो मुश्ताक है मुश्ताक बेटे हैं उन्होंने इस नौजवान को मारा है और यह इनतहाई अफसोस की बात है लाज़ा मैं गुजारिश करता हूँ हकूंत पंजाब से अर्पियो साब से वजीरियाला से कि ऐसे लोगों को जरूर सजा दी जाए और उनको क मैंने यहां देखा है जी आके बाए पुलीस अपनी जोगी इन्जाम दे रही थी पुलीस की मुवाइल्स खड़ी थी इनकी इफास्त के लिए लेकिन बात यहां पर खत्म नहीं हो जाती बात यह जैसे पादे साब ने फर्माया है कि दो रड़ाई महां से इनके साथ मामला ना होता अगर पुलीस ने उनको वार्म किया होता यहां कोई मुश्र कारवे की होती तो आज का यह वाक्या रुर्मा ना होता इसके इलावा दूसरे अल्डर साहिवान है जिनको धंकें दी जा रही है और शायद पुलीस इसी इनतजार में है कि उनके साथ भी किस तरगा व पेशाया एफ़ान मसी को उसके एफ़ाया दर्ज करते हैं नहीं करते जाप्ता को मताबर कारवे की जाती है नहीं की जाती तो अभी इसका बाकी मामला इनके स्टेशन जाने के बाद का आपको बाद में बताएंगे फिलहाल यह बंद दो